नमस्कार दोस्तों, Career Adda channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मेरा नाम धर्म और आप देख रहे हो मेरा चैनल Career Adda। जो फर्स्ट टाइम चैनल पे आए हैं सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हर वीडियो की प्रॉपर नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलती रहे। आज की वीडियो में हम कमाल के टॉपिक पे बात करेंगे कि जो लोग इसरो की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए Unacademy एक कमाल का टेस्ट सीरीज और फ्री क्लासेस लेकर के आए हैं। तो इसमें यह है कि जो लोग इसरो की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए all India ISRO mock test होगा जिसमें अस्सी क्वेश्चन होंगे और नब्बे मिनट दिया जाएगा आपको। और इसमें बहुत सारे exciting prizes भी हैं, जो लोग अच्छे रैंक लेकर के आएंगे उनके लिए अच्छी प्राइजेस भी हैं। तो जो लोग इंटरेस्टेड है डिस्क्रिप्शन मैंने लिंक दे दिया है, उस पर क्लिक करके इनरोल कर सकते हैं। और इसमें जो ब्रांच है उसमें इलेक्ट्रिकल ब्रांच है, Mechanical ब्रांच है, सिविल इंजीनियरिंग है, इलेक्ट्रॉनिक्स है, computer science and information technology है। तो देरी न करते हुए डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे दिया है, जाके आप इनरोल कर सकते हो और इस फ्री क्लासेस और टेस्ट सीरीज का का फायदा उठा सकते हो। आज के वीडियो में हम कमाल के टॉपिक पे बात करेंगे कि Government job पाना है तो इन ब्रांचों से इंजीनियरिंग करें या इन ट्रेड से इंजीनियरिंग करें। इस पूरे वीडियो में हम इसके बारे में बात करेंगे, ध्यान से देखिएगा तभी आपको समझ में आएगा किन ब्रांचों की मैं बात कर रहा हूं। देखो, जब Government job की बात आती है ना तो कई ऐसे ब्रांच है जो Government job नहीं दे पाते हैं। उन ब्रांचों की अगर हम बात करें तो सबसे पहला जो ब्रांच आता है जिसमें बहुत कम Government job निकलती है उसका नाम है कंप्यूटर साइंस है, और दूसरा जो ब्रांच है वो है इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी। इन दोनों ब्रांचों में Government job बहुत कम निकलते हैं। और उसके बाद तीसरा जो ब्रांच है अगर हम बात करें उसके बारे में बात में बात करेंगे तीसरे ब्रांच के। सबसे पहले मैं बता दूं, सबसे ज्यादा जो Government job निकलते हैं इंजीनियरिंग फील्ड में, चाहे वो बीटेक हो, चाहे वो पॉलिटेक्निक हो, चाहे आईटीआई हो, सबसे ज्यादा जो निकलती वो तीन ब्रांच ऐसी हैं जिसमें सबसे ज्यादा Government job निकलती है। एक इलेक्ट्रिकल है, दूसरा Mechanical है, तीसरा सिविल है। इन तीन ब्रांचों के लिए Government job सबसे ज्यादा निकलती है। उसके अलावा बाकी ब्रांचों के भी निकलती है। इलेक्ट्रॉनिक्स चौथे नंबर पे आता है, लेकिन ऐसा नहीं किसी ईयर में ज्यादा हो जाती है, किसी ईयर में कम हो जाती है। और ऐसा ऐसा नहीं है कि कंप्यूटर साइंस और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के लिए Government job निकलती ही नहीं है, ऐसा मैं बिल्कुल नहीं बोल रहा हूं, क्योंकि इन ब्रांचों के लिए भी निकलती है, लेकिन नहीं के बराबर आप समझ लो कि इन ब्रांचों के नहीं निकलती, क्योंकि ये ब्रांच ऐसी हैं जिनका scope, future scope private industry में बहुत जोरों शोरों से है। वो भी सॉफ्टवेयर इंडस्ट्री में बड़ी हाई पैकेज पे इन ब्रांचों का स्कोप होता है कंप्यूटर साइंस और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के लिए। लेकिन आपको क्या करना है कि जैसे अगर कंप्यूटर साइंस की पांच वैकेंसी निकल रही तो वहां पे इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग की पचास वैकेंसी होगी। अगर IT की चार वैकेंसी निकल रही है तो वहां पे Mechanical की चालीस वैकेंसी होगी। तो Mechanical, इलेक्ट्रिकल और civil one of the most है। इलेक्ट्रॉनिक्स भी है, इलेक्ट्रॉनिक्स भी बहुत टाइम ऐसा होता है कि इलेक्ट्रॉनिक्स ब्रांच से भी बहुत ज्यादा वैकेंसी निकलती है गवर्नमेंट सर्विसेज के लिए। तो ऐसा नहीं है कि ये ब्रांच बेकार है या फिर इन ब्रांचों से करने से कोई फायदा नहीं है। वैकेंसीज की मैं बस बात कर रहा हूं कि गवर्नमेंट सेक्टर में इन इन ब्रांचों की वैकेंसीज निकलती हैं, लेकिन कम निकलती हैं। केमिकल इंजीनियरिंग भी है, केमिकल इंजीनियरिंग में भी Government job है, ऐसा नहीं है कि केमिकल इंजीनियरिंग नहीं निकलती है। बहुत सारी फर्टिलाइजर की कंपनीज हैं और सारी है जिसमें केमिकल इंजीनियरिंग का बहुत अच्छा खासा स्कोप है और गवर्नमेंट सेक्टर में जा सकते हैं। मैं ये जो जॉब की मैं बात कर रहा हूं ना, सिर्फ और सिर्फ गवर्नमेंट सेक्टर में टेक्निकल जॉब की बात कर रहा हूं, नॉन टेक की मैं बात नहीं कर रहा हूं। नॉन टेक में तो आप सब में फॉर्म भर सकते हो और सिर्फ और सिर्फ इंजीनियरिंग के टेक ब्रांच में टेक्निकल फील्ड की मैं बात कर रहा हूं Government job के लिए। अगर आप नॉन टेक की बात करेंगे तो सारे ब्रांच एलिजिबल होते हैं, जैसे आप इस कह लो S S C C G L है, बैंक पी ओ है, टीचिंग है, ये सारी चीजों के लिए ये ब्रांच एलिजिबल होते हैं जिसमें ग्रेजुएशन मांगा जाता है। लेकिन आपको जो टेक्निकल अगर ब्रांच में जाना है, टेक्निकल जॉब में जाना है, तो मैं बस टेक्निकल जॉब के बारे में मैंने आपको बताया कि इन ब्रांचों में ज्यादा वैकेंसीज निकलती है। तो आपको क्या लगता है कि Government job में जाने के लिए कौन सी ब्रांच बेस्ट है? अपना ओपिनियन भी आप लोग कमेंट में जाकर के शेयर कर सकते हैं, ताकि मेरे को भी लगे कि आप लोगों का क्या ओपिनियन है कि Government job इन ब्रांचों से सबसे ज्यादा निकलती है। और कमेंट करके जरूर बताएं, और वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर कमेंट जरूर करें। Thank you, जय हिंद, नमस्कार दोस्तों।